ग्यारह व्हाट्सअप के ऐसे फीचर जिसको व्हाट्सअप ने ताज़ा ताज़ा गर्मा गर्म अभी यहाँ पर रिवील करा है और इन अपडेट को देखने के बाद में, सुनने के बाद में आप लोग केवल एक ही बात यहाँ पे बोलोगे।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
वेल जो व्हाट्सअप के अपडेट है ना, इसमें से काफ़ी सारे अपडेट ऐसे हैं जो कि अभी केवल व्हाट्सअप के बीटा टेस्टर को यहाँ पे मिले हैं और आपका भाई यहाँ पे बीटा टेस्टर है, इसलिए तो इन सारे अपडेट का जो साथ साथ दर्शन है ना, वो आप लोग इस वीडियो में यहाँ पे कर पाओगे। और अगर आप लोग यहाँ पे व्हाट्सअप के बीटा टेस्टर नहीं हो तो कोई बात नहीं, थोड़े दिन आप लोग यहाँ पे वेट करो, धीरे धीरे ये जो अपडेट है ना सभी व्हाट्सअप वासियों को यहाँ पे मिल जाएंगे। तो बिना किसी देरी के हम लोग चलते हैं व्हाट्सअप के सबसे पहले फीचर की तरफ।
चल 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 चल।
तो व्हाट्सअप का ये जो नया फीचर है ना, इसके बाद में आप लोग व्हाट्सअप में खुद को ही मैसेज सेंड कर सकते हो। नहीं नहीं नहीं, ऐसे कोई यहाँ पे बात नहीं है यार। एक्चुअली देखो होता क्या है ना कि आज के टाइम पे हम लोगों को अगर कोई चीज़ यहाँ पे नोट करनी हो तो सबसे पहले हम लोग आज अपना मोबाइल ही यहाँ पे निकालते हैं। तो उस कंडीशन में आप लोग उस मैसेज को, टेक्स्ट को या नंबर को अपने व्हाट्सअप में खुद को ही सेंड करके यहाँ पे सेव कर सकते हो। हाँ, मैं जानता हूँ कि ये चीज़ पहले भी यहाँ पे पॉसिबल थी, लेकिन उसके लिए आपको ब्राउजर ओपन करना पड़ता, then उसके बाद सर्च बार में जाना पड़ता, W E dot M E slash अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना पड़ता। लेकिन अब आपको इतनी लंबी प्रोसेस करने की जरूरत नहीं है। आपको सिंपली अपना व्हाट्सअप ओपन करना है, मैसेज वाले आइकन पर जाना है और उसके बाद सबसे ऊपर आपको आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो यहाँ पे दिखा देगा। अगर आपने सेव नहीं करा है तो आप उसको सेव भी कर सकते हो। एंड उसके बाद में आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है मैसेज योरसेल्फ। इसके बाद जो दूसरा अपडेट व्हाट्सअप वालों ने दिया है ना, इससे आपके व्हाट्सअप के ग्रुप की जनसंख्या काफी ज्यादा बढ़ जाएगी, इवन दुगनी यहाँ पे हो जाएगी। क्योंकि भैया व्हाट्सअप में अभी तक एक ग्रुप में 512 मेंबर को ऐड किया जा सकता था, लेकिन इस नए अपडेट के बाद में एक व्हाट्सअप वाले ग्रुप में टोटल 1024 मेंबर को आप लोग ऐड कर सकते हो। अब अगर आपके ग्रुप में काफी ज्यादा मेंबर ऐड हो चुके हैं, काफी ज्यादा नोटिफिकेशन से आपका मोबाइल यहाँ पे कंटिन्यू बजता रहता है, जिससे आप लोग यहाँ पे डिस्टर्ब होते हो, तो उसका जुगाड़ भी व्हाट्सअप ने अपने तीसरे अपडेट में दे दिया है, जो कि है ऑटोमेटिक ग्रुप म्यूट। यानी कि इसके बाद में होगा क्या कि आपके ग्रुप में मान लो काफी ज्यादा मेंबर है, नोटिफिकेशन वगैरह आती रहती है, लेकिन आप लोग उस ग्रुप को यहाँ पे ओपन नहीं करते हो कुछ टाइम तक, तो व्हाट्सअप यहाँ पे क्या करेगा कि उस ग्रुप की जो नोटिफिकेशन है उसको टेम्परेली यहाँ पे ऑटोमेटिक म्यूट कर देगा, जब तक आप लोग उस ग्रुप को ओपन नहीं करोगे और वहां पे जाके उसको मैनुअली अनम्यूट यहाँ पे नहीं करोगे। तो ये मुझे लगता है थोड़ी सी एक अच्छी बात है, यानी कि व्हाट्सअप ने दोनों चीजों के यहाँ पे ध्यान रखा है कि ग्रुप में ज्यादा मेंबर भी ऐड हो जाए और उन ज्यादा मेंबर के नोटिफिकेशन से कोई यहाँ पे डिस्टर्ब भी ना हो। चौथा जो अपडेट है उसके बाद आप लोग किसी भी नंबर को अपने मोबाइल में बिना सेव करे उसको डायरेक्टली व्हाट्सएप पे मैसेज सेंड कर सकते हो। I know कि ये काम यहाँ पे पहले भी हो सकता था, लेकिन उसके लिए वही आपको ब्राउजर ओपन करना पड़ता, वहां पे कुछ तिगड़म बढ़ाना पड़ता, बट अब ये काम आप लोग डायरेक्ट व्हाट्सएप के ऊपर कर सकते हो।
आपको सिंपल यहाँ पे करना क्या है कि उस नंबर को किसी भी चैट में यहाँ पे सेंड कर देना है, खुद को ही सेंड कर देना है यार। उसके बाद आपको वहाँ पे प्रेस करना है और वहाँ पे मैसेज का ऑप्शन आ जाएगा, जिसके बाद आप लोगों के सामने एक नई चैट ओपन हो जाएगी और डायरेक्ट आप लोग उसको मैसेज सेंड कर सकते हो बिना उसके नंबर को सेव किए हुए। पांचवा जो अपडेट है वो है whatsapp call link को लेके। तो इसके लिए आप लोगों को अपने कॉल वाले सेक्शन में जाना है और यहाँ पे एक नया ऑप्शन मिल जाएगा कॉल लिंक का। और इसमें जाने के बाद में सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो कि वॉइस या वीडियो कौन सी कॉल आपको करनी है और सिलेक्ट करने के बाद में एक लिंक यहाँ पर जनरेट हो जाएगा और उसके बाद में आप लोग इस लिंक को कहीं भी किसी को भी यहाँ पे शेयर कर सकते हो, यानी कि व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे या फिर डायरेक्ट मैसेज पे भी। देन उसके बाद में वो बंदा जब भी उस लिंक के ऊपर क्लिक करेगा वो आपके साथ डायरेक्टली यहाँ पे कॉल में कनेक्ट हो जाएगा। तो आपको एक एक करके किसी को ऐड करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप लोग यहाँ पे लिंक शेयर कर दो और बोल दो भैया इतने बजे आप लोगों को अटेंडेंस लगानी है, तो सारे बंदे यहाँ पे आ जाएंगे। और ये जो लिंक है ना बार बार यहाँ पे चेंज होता रहेगा। अगला जो व्हाट्सएप का फीचर है उसके बाद में आपके मोबाइल का जो do not disturb mode है वो आपके व्हाट्सएप कॉल में भी अप्लाई होगा। यानी कि इसका सिंपल सा मतलब ये है कि आप लोगों ने कभी अपने मोबाइल को do not disturb mode पर रखा है, देन उसके बाद में अगर सामने वाला पर्सन अगर आपको व्हाट्सएप पे वॉइस या वीडियो कॉल करता है तो आपका मोबाइल उस समय भी do not disturb mode पर रहेगा, वो कॉल आपको यहाँ पे परेशान नहीं करेगी। और उसके बाद में जब आप लोग यहाँ पे कॉल वाले सेक्शन में जाओगे तो वहां पे उस कॉल के सामने लिखा हुआ आएगा silent by do not disturb, यानी कि आपको पता चल जाएगा कि मेरा फोन जब do not disturb mode पे था उस टाइम पे ये कॉल आई थी, यानी कि एक तरीके से मिस कॉल आप लोग इसको व्हाट्सएप की यहाँ पे समझ सकते हो। व्हाट्सएप के इन फीचर को चुन चुन के निकालना और एक वीडियो में अच्छे से आप सभी के सामने परोसना, इन सभी में यार एक अच्छी खासी मेहनत यहाँ पे लग जाती है। तो यार इस मेहनत के लिए और व्हाट्सएप के नए फीचर के लिए आपका एक लाइक यहाँ पे बनता है यार। तो फटाफट से यार वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसी वीडियो और देखने के लिए। व्हाट्सएप के ऊपर Community नाम से एक नया फीचर आ चुका है, जिसके बारे में मैं बोलूंगा यार कि ये एक टोटली यहाँ पे पूरा का पूरा नया फीचर है और ये सच में काफी ज्यादा एक्साइटिंग है। ऐसा क्यों है? तो देखो, इसकी मदद से ना आप लोग केवल एक क्लिक में अपनी कोई बात या कोई मैसेज मल्टीपल ग्रुप में या फिर मल्टीपल सिंगल पर्सन को भी सेंड कर सकते हो। अब ये कैसे होगा, चलिए इसके बारे में आपको मैं बताता हूँ। तो देखो, अगर आपके व्हाट्सएप में ये अपडेट आ चुका है तो चैट के बगल में एक नया आइकन आपको दिखेगा जो कि है whatsapp Community का। इस पे क्लिक करते ही आप लोगों को यहाँ पे दिखाई देगा स्टार्ट your Community, जिसमें सबसे पहले आप लोग अपनी Community का डीपी, नाम और डिस्क्रिप्शन यहाँ पे सेट करोगे और उसके बाद ही आपसे पूछेगा कि आपको कोई नया ग्रुप बनाना है या कोई पुराना ग्रुप आपका है जिसको आप लोग यहाँ पे ऐड करना चाहते हो। तो अपने ग्रुप को ऐड करते ही आपकी जो Community है वो यहाँ पे रेडी हो जाएगी। अब यहाँ पे आप लोग जब भी कोई मैसेज सेंड करोगे तो वो एक साथ उन सभी ग्रुप को यहाँ पे सेंड हो जाएगा जिन ग्रुप को आप लोगों ने इस Community में ऐड करा है। और इस Community को यूज करने के लिए हम लोग जरा कुछ बातों को अब यहाँ पे समझ लेते हैं। सबसे पहले तो ये कि आप लोग एक Community में टोटल 21 ग्रुप को ही ऐड कर सकते हो। हो सकता है आगे चल के नंबर यहाँ पे बढ़े, लेकिन अभी के लिए यहाँ पे 21 है। दूसरी बात ये कि जिस भी ग्रुप को आप लोग Community में ऐड करोगे आप उस ग्रुप के एडमिन यहाँ पे होने चाहिए, नहीं तो आप लोग उस ग्रुप को अपनी Community के अंदर में ऐड नहीं कर सकते हो। एक ग्रुप को आप लोग दो Community में ऐड नहीं कर सकते हो। और जब आपकी Community यहाँ पर रेडी हो जाएगी तो उसके बाद में आप लोग सिंगल सिंगल पर्सन को भी उस Community के अंदर में ऐड कर सकते हो। और इसके बाद में जब भी आप लोग यहाँ पे इस Community के अंदर में मैसेज सेंड करोगे तो सामने वाले को यहाँ पे रिप्लाई करने का ऑप्शन नहीं दिखेगा, यानी कि केवल एडमिन ही यहाँ पे मैसेज सेंड कर सकता है, सामने वाला कोई पर्सन उसका रिप्लाई यहाँ पे नहीं कर पाएगा। वो तो केवल चुपचाप यहाँ पे बैठ के देखेगा कि अरे भैया क्या बोल दिया हमारे एडमिन ने, अच्छा ये इसको मैं अब रिप्लाई कैसे करूँ, वो इस चक्कर में पड़ेगा। हाँ, लेकिन आप लोग किसी दूसरे मेंबर को भी यहाँ पे उस Community का एडमिन बना सकते हो। तो ये जो फीचर है ना यार, मुझे लगता है बहुत ज़्यादा यहाँ पे useful है। खास करके मान लो अगर आपको कोई अनाउंसमेंट करनी है अपने ऑफिस में, अपने स्कूल के अंदर में, तो आप लोग इस तरह की Community का यहाँ पे यूज कर सकते हो। अगला जो फीचर है वो यार यहाँ पे काफी मजेदार है और इसकी मदद से आप लोग अब व्हाट्सएप के ऊपर खुद का Avatar यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। ये अपडेट अगर आपके व्हाट्सएप के ऊपर आ चुका है ना, तो आपको सिंपल यहाँ पे सेटिंग के ऊपर जाना है और Avatar का एक नया ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा। इस पे क्लिक करने के बाद में आपको दिखेगा क्रिएट your avatar, और इसके अंदर आने के बाद में आप लोग अपने Avatar को पूरा यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। जैसे कि आप लोगों ने यहाँ पे इंस्टाग्राम या फेसबुक पे देखा होगा, बिल्कुल सेम टू सेम वही Avatar वाला फीचर यहाँ पे व्हाट्सएप के ऊपर हमको दे दिया गया है। यहाँ पे आप लोग अपने Avatar को मोटा पतला बना सकते हो, उसके बाल, कान, नाक, मूछें, बिंदी, कुंडल, वो सारी चीजें यहाँ पे आप लोग ऐड या रिमूव कर सकते हो। तो ये एक काफी कूल फीचर है व्हाट्सएप की तरफ से। तो आगे कुछ दिनों बाद में ना आपको व्हाट्सएप पे जो डीपियां दिखेंगी ना, वो लोगों की इसी Avatar के साथ में दिखने वाली हैं। तो भैया फटाफट से इस Avatar को यहाँ पे यूज करना शुरू कर दो। और एक बार जैसे आप लोगों ने इस Avatar को यहाँ पे पूरा क्रिएट कर लिया, then उसके बाद में आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई देंगे। पहला है यहाँ पे ब्राउज स्टिकर, जिसमें आपके Avatar वाले कुछ यहाँ पे स्टिकर आपको मिल जाएंगे जिनको आप लोग चैट में यूज कर सकते हो। दूसरा है क्रिएट प्रोफाइल, जिसमें से आप लोग अपने Avatar को डीपी में लगा सकते हो, वो भी बिल्कुल अलग-अलग यहाँ पे एंगल में और बिल्कुल पोज मारते हुए। अगला जो व्हाट्सएप का फीचर है उसकी मदद से आप लोग व्हाट्सएप डीपी के साथ-साथ एक कवर फोटो भी व्हाट्सएप के ऊपर में लगा सकते हो, जो कि सामने वालों को देखने में काफी इंटरेस्टिंग लगेगा और वो बोलेगा भाई कैसे करा यार, मुझे भी बता दे। तो मैं आपको बता दूं यार, सबसे पहले ये जो कवर फोटो वाला जो अपडेट है ना, ये अभी मेन व्हाट्सएप पे नहीं बल्कि whatsapp business में यहाँ पे आया है।
अभी जब से whatsapp business यहाँ पे लॉन्च हुआ है ना, तो जो लोग एक मोबाइल में दो व्हाट्सएप का यूज़ करते हैं वो सेकंड व्हाट्सएप के लिए whatsapp business का ही अब यहाँ पे यूज़ करने लगे हैं, जो कि मैं कहूँगा एक समझदारी वाला यहाँ पे डिसीजन है। और इस बिजनेस वाले अकाउंट में आप लोग डीपी के साथ साथ एक कवर फोटो भी यहाँ पे लगा सकते हो। सिंपली कवर फोटो पे आप पे क्लिक करनी है और फोटो वगैरह आप लोग यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। ये जो व्हाट्सएप का नया फीचर है ना, इसने तो यार चारों तरफ यहाँ पे तहलका सा मचा दिया है। कुछ लोग तो अब यहाँ पे चैन के सांस ले रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों के मन में काले नाग यहाँ पर लिपट चुके हैं। ऐसा क्यों, वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो ये जो फीचर है ना, इसके बाद में अगर आप लोग व्हाट्सएप पे ऑनलाइन रहोगे तो भी सामने वाले पर्सन को ये नहीं दिखाएगा कि आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन हो। जी हाँ, ये करना अब व्हाट्सएप पे यहाँ पे डायरेक्टली पॉसिबल है, किसी भी थर्ड पार्टी ऐप की आपको यहाँ पे अब जरूरत नहीं है। तो इसके लिए देखो, सबसे पहले आपको व्हाट्सएप की सेटिंग में जाना है, then उसके बाद में प्राइवेसी में, और यहाँ पे लास्ट सीन एंड ऑनलाइन का एक ऑप्शन आपको दिखेगा और यहाँ पे एक नया ऑप्शन आपको मिल जाएगा जो कि है who can see I am online. यहाँ पर एवरीवन और सेम एज लास्ट सीन वाले ऑप्शन आपको दिखेंगे, यानी कि अब सेम एज लास्ट सीन पे अगर आप लोग क्लिक करोगे और ऊपर अगर आप लोगों ने यहाँ पे सिलेक्ट करा है नोबडी, तो उसके बाद में आप लोगों को कोई भी यहाँ पे नहीं पकड़ पाएगा कि आप लोग अभी यहाँ पे ऑनलाइन हो या नहीं। तो इसलिए मैंने कहा यार कि आपके मन में काले नाग अब यहाँ पे दौड़ सकते हैं। हाँ, लेकिन इसके बाद में अगर सामने वाला टाइपिंग करता है तो आप लोगों को यहाँ पे शो हो जाएगा कि सामने वाला कुछ यहाँ पे किसी को टाइप कर रहा है इस ट्रिक को यूज करके। ये थे मेरे भाइयों व्हाट्सएप के 11 नए अपडेट और फीचर, और मुझे लगता है आप लोगों ने अभी तक कमेंट कर दिया होगा यार कि आपको इनमें से कौन सा वाला अपडेट अच्छा लगा। नहीं करा क्या तो करो ना यार फटाफट से कमेंट। और वीडियो आपको अच्छी लगी है ना, लगी है ना तो यार लाइक करो वीडियो को, शेयर करो सभी व्हाट्सएप वासियों के साथ में। और पहली बार चैनल पे आ रहे हो तो किसका वेट कर रहे हो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर दो ताकि आपको ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशन कंटिन्यू मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओवर एंड आउट।